एनर्जी ड्रिंक बनाने के लिए सबसे पहले अंकुरित गेहूँ लेंगे। तो गेहूँ को अंकुरित करने के लिए दो चम्मच गेहूँ लेंगे और उसको रात भर के लिए भिगा देंगे। सुबह देखेंगे कि गेहूँ फूल के मोटा हो गया है तो उसको पानी से अलग कर देंगे और एक सूती कपड़े में बांध लेंगे। पूरा एक दिन और एक रात के लिए ऐसे रहने देंगे। दूसरे दिन जब हम कपड़ा खोलेंगे तो देखेंगे कि गेहूं में इस तरह से अंकुर निकल आया है। तो मैंने इसका कपड़ा अभी खोला है, देखिए कितना बढ़िया इसमें अंकुर निकल आया है।
ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। आप चाहें तो इसमें नमक, हरी मिर्च वगैरह डाल के ऐसे ही खा सकते हैं या हल्का सा बॉयल करके भी खा सकते हैं। तो गैस फ्लेम एकदम लो रखेंगे और चलाते हुए इसको क्रिस्पी करेंगे। ध्यान रखेंगे कि बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस क्रिस्पी करना है लो गैस फ्लेम पे।
इसको लो गैस फ्लेम पे भूनने में कम से कम सात से आठ मिनट लग जाता है। तो आप पेशेंस रख के तभी इसको भूनिए, इसके ऊपर कलर नहीं आने देना है, क्योंकि अगर गैस फ्लेम मीडियम या हाई करके भून देंगे कलर आ जाएगा तो जो ड्रिंक हम बनाएंगे उसमें गेहूं का टेस्ट आने लगेगा। तो इसलिए लो गैस फ्लेम पे ही भूनेंगे और क्रिस्पी होने तक भूनेंगे।
एक दाना मुंह में डाल के देख लेंगे तो खट की आवाज़ हुई तो इसका मतलब ये तैयार है।
अब इसको निकाल लेंगे और पैन में डालेंगे हाफ कप बादाम, हाफ कप काजू। गैस फ्लेम लो रखेंगे और लो गैस फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक रोस्ट कर लेंगे। इस पर कलर नहीं आने देना है, बस दो से तीन मिनट तक भून लेंगे। तो दो से तीन मिनट हो गया है, निकाल लेंगे। अब इसमें डाल देंगे एक कप मखाने का लावा। गैस फ्लेम लो रखेंगे और लो गैस फ्लेम पे दो मिनट तक रोस्ट कर लेंगे। ये क्रिस्पी हो गया है। अब डाल देंगे हाफ कप अखरोट और मखाने के साथ इसको भी रोस्ट कर लेंगे कुछ सेकंड के लिए। तो रोस्ट हो गया है, अब निकाल लेंगे। अब पैन में डालेंगे हाफ कप चीनी और इसको इस तरह से फैला देंगे। गैस फ्लेम लो रखेंगे। लो गैस फ्लेम पे तीन से चार मिनट में देखेंगे कि चीनी कैरमलाइज होनी शुरू हो गई है। अब इसको चलाते हुए बाकी की चीनी भी कैरमलाइज कर लेंगे। इसको कंटिन्यू चलाते ही रहेंगे। तो देखिए अच्छी तरीके से कैरमलाइज हो गई है। अब घी लगे हुए एक स्टील के प्लेट में इसको ऐसे डाल देंगे और फैला देंगे। दस मिनट बाद देखेंगे कि अच्छी तरीके से ये सेट हो गई है। तो इसको निकाल लेंगे प्लेट से और छोटे टुकड़े में तोड़ लेंगे।
तो कैरमलाइज की हुई चीनी तैयार है। अब ये गेहूँ मिक्सी जार में डाल लेंगे और इसको बारीक पीस लेंगे। गेहूँ इस तरह से बिल्कुल बारीक पीस लेंगे और एक बिल्कुल जो पतली जाली वाला चलनी आता है, जिसे मैदा चाला जाता है, वो वाला चलनी लेंगे और इसको इसमें चाल लेंगे। चलनी मोटा नहीं लेंगे, नहीं तो फिर ये मोटा मोटा सब नीचे गिर जाएगा। तो ये देखिए मोटा इसमें है, इसको फिर से पीस लेंगे एक बार और फिर से इसको चाल लेंगे। ये इतना सा बचा है तो इसको हटा देंगे अब। अब इसमें डाल देंगे ये ड्राई फ्रूट और ये जो कैरमलाइज किया हुआ चीनी है, इसको डाल देंगे और इसको भी पीस लेंगे। मिक्सी रोक रोक के तभी पीसेंगे, इसको एक साथ नहीं पीसेंगे। कुछ सेकंड के लिए मैंने इसको ग्राइंड कर लिया है। तो अब डाल देंगे दो चुटकी केसर के धागे।
अब फिर से मिक्सी जार बंद करके मिक्सी रोक रोक के इसको बारीक कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने इसको बारीक कर लिया है। इसको चालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर छोटा छोटा दाना रहता भी है तो वो मुंह में पड़ता है तो पीने में बहुत अच्छा लगता है। अब इसमें ये गेहूं का पाउडर मिला लेंगे। और अच्छी तरीके से सभी चीज़ों को मिला देंगे ऐसे। ये एनर्जी ड्रिंक पीने में बहुत बढ़िया लगता है। आपके बच्चे अगर बाहर का नहीं पीते हैं तो आप घर में इस तरह से बनाइए, बच्चों को बहुत पसंद आता है। मेरे बच्चे तो हमेशा पीना चाहते हैं, दिन में कई बार वो पी लेते हैं, उनको इतना अच्छा लगता है ये। तो अच्छी तरीके से मिल गया है, मैं दूध में भी मिला के दिखा रही हूँ। आपका बच्चा अगर ज़्यादा छोटा है, जैसे दो से पाँच साल के बीच का है, तो आप उसको एक चम्मच दीजिए और पाँच साल से ज़्यादा है तो फिर आप उसको दो चम्मच दे सकते हैं। इसको बच्चे, बड़े, बूढ़े सभी पी सकते हैं, बहुत ही फ़ायदेमंद है ये और पीने में भी बहुत अच्छा लगता है। आप चाहे तो ऊपर से और चीनी भी मिला सकते हैं अगर ज़्यादा मीठा पीना चाहते हैं तो। ये कैरमल फ्लेवर है तो बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आता है। आप इसको स्टोर करके दो से ढाई महीने तक रख सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिए कि एयर टाइट कांच के जार में रखिए और जहाँ नमी ना हो वहाँ पे रखिए तो बिल्कुल नहीं ख़राब होगा। तो देखिए कितना बढ़िया लग रहा है, पीने में बहुत ही स्वादिष्ट है। तो अगर आपको मेरी ये एनर्जी ड्रिंक की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ like कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिएगा। चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ subscribe करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। बहुत जल्द फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching video, take care, bye bye.